Hey what's up guys, Anuj here and welcome to DSA1 course. और आज की इस वीडियो के अंदर हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करने वाले हैं। ये बहुत ही फेमस क्वेश्चन है यार, which is parenthesis matching problem. ठीक है, ये बेसिकली आपकी काफी बार इंटरव्यूज के अंदर आता है, काफी बार मुझसे भी पूछा गया है। ठीक है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। आप लोगों को बेसिकली एक स्ट्रिंग रखे जिसके अंदर आपके ये छह कैरेक्टर हो सकते हैं, which are opening bracket, closing bracket, opening curly braces, closing curly braces और opening square bracket and closing square bracket. और आपको बताना है कि इससे जो एक्सप्रेशन बन रही है ये एक valid parenthesis matching हो रही है। यहाँ पर कैसे चेक करोगे, जैसे यहाँ पर हो रही है, देखो करली ब्रेस ओपन हुआ, क्लोज हुआ, और ये वाला ओपन हुआ, ये वाला क्लोज हुआ, ये वाला ओपन हुआ, ये वाला क्लोज हुआ, और यहाँ पर आप लिख दोगे ट्रू। आप बेसिकली इधर ट्रू या फॉल्स रिटर्न कर रहे होगे। ये आप लोगों का मैच नहीं कर रहा प्रॉपरली। देखो इस ओपनिंग के लिए वाला क्लोजिंग है, इस वाले ओपनिंग के लिए ये वाला क्लोजिंग है, लेकिन इस वाले क्लोजिंग के लिए कोई ओपनिंग नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पर आपका फॉल्स। यहाँ पे है आपका इस वाले क्लोजिंग के लिए ये वाला ओपनिंग, इस वाले क्लोजिंग के लिए ये वाला ओपनिंग, इस वाले क्लोजिंग के लिए ये वाला ओपनिंग, इसलिए यहाँ पर ट्रू। यहाँ पर देखो यहाँ तक तो ठीक है, closing opening, closing opening, closing opening, लेकिन यहाँ पर जिस ओपनिंग के लिए ये वाला क्लोजिंग ब्रैकेट नहीं होगा। ठीक है, यहाँ पर करली ब्रेस होना था या फिर यहाँ पर यहाँ पर स्क्वायर ब्रैकेट ओपनिंग होना था, तो यहाँ पर आपकी मैचिंग नहीं हो रही, इसलिए यहाँ पर भी आपका फॉल्स रिटर्न होगा। तो बेसिकली आपको बहुत सिंपल आपको दिख रहा होगा कितना सिंपल है ये क्वेश्चन। आप लोगों को दे देंगे ये क्वेश्चन वन लाइन के अंदर, आपको बोलेंगे ठीक है parenthesis matching problem है, सॉल्व करके बताओ कैसे करोगे। उसके बाद आपको खुद सोचना है कि अच्छा सर किस किस टाइप के parenthesis हो सकते हैं, क्या इसके अंदर parenthesis के अलावा भी कुछ और करैक्टर हो सकते हैं, अगर होंगे तो उनको मुझे किस तरीके से हैंडल करना है। इस तरीके के क्वेश्चन आप लोग पूछोगे। ठीक है, वेग क्वेश्चन आपको दे देंगे। एक्चुअली मुझसे भी इंटरव्यू के अंदर एक बार एकदम वेग क्वेश्चन दे दिया था, और उसके बाद सारे सारे कंस्ट्रेंट मेरे को खुद बताने थे उनको। ठीक है, कि आपको स्ट्रिंग दे रखी है या फिर आपको कैरेक्टर का एरे दे रखा है, किस तरीके से क्या क्या दे रखा है, तो ये सब आप लोगों को खुद सोचना होता है। उसके बाद आप लोगों को ये क्वेश्चन सॉल्व करना होता है, बहुत ही ईजी है और स्टैक की हेल्प से आप लोगों का ये क्वेश्चन बिग ऑफ एन में ही हो जाएगा। उसके अलावा कोई और तरीका है, सोच के देखो, क्या बिना स्टैक के हो सकता है ये वाला क्वेश्चन, कैसे हो सकता है, जरा सोचो। तो अगर आप लोगों ने सोचा होगा बिना स्टैक के, तो एक बहुत ही अच्छा एक तरीका है जो कि रिकर्जन का यूज़ कर रहा होगा, और रिकर्जन का यूज़ करके आप, आप लोग कर सकते हो इसे, लेकिन रिकर्जन के अंदर भी एक रिकर्सिव स्टैक तो यूज़ हो ही रहा होता है, तो वहाँ पे अल्टीमेटली आप लोग स्टैक यूज़ कर ही रहे हो। ठीक है, तो स्टैक का यूज़ करके कैसे कर सकते हैं इस प्रॉब्लम को जरा समझते हैं। आप लोग बेसिकली एक स्टैक यूज़ कर रहे हो और जैसे ही आप लोगों को अपनी ओपनिंग वाले ब्रैकेट के लिए कोई क्लोजिंग ब्रैकेट मिल जाता है, वैसे ही आप लोग स्टैक के अंदर से उस ओपनिंग ब्रैकेट को बाहर निकाल लेते हो। ठीक है, ये फंडा रहने वाला है। इस वाले के लिए जरा ट्राई करते हैं कैसे करने वाले हैं। तो आप लोग एक स्टैक बनाओगे पहले, ठीक है, ये आपका स्टैक है, इसके अंदर जब भी कोई आपको ओपनिंग ब्रैकेट मिलता है आपको उसको स्टैक में डालना है। ठीक है, कोई भी ओपनिंग ब्रैकेट मिले, तो पहले हमें ये वाला मिला तो हमने इसको स्टैक में डाला, फिर हमें ये वाला मिला तो हमने इसको भी स्टैक में डाला, फिर हमें ये वाला मिला तो हमने इसको भी स्टैक में डाला। ठीक है, उसके बाद जब भी आपको कोई क्लोजिंग ब्रैकेट मिलता है तो आपको चेक करना है कि ऊपर वाला जो पीक वाला एलिमेंट है और ये वाला जो क्लोजिंग ब्रैकेट है, क्या ये दोनों आपस में मैचिंग है। मतलब अगर आपको करली मिला है तो ऑब्वियसली करली क्लोजिंग मिला है तो करली ओपनिंग ही चाहिए आप लोगों को, आप लोगों को ये वाला ओपनिंग तो चाहिए नहीं। तो आप लोगों को चेक करना है क्या मुझे करली ओपनिंग करली क्लोजिंग मिला है तो पीक करने पर जो एलिमेंट है वो करली ओपनिंग है, हाँ वो करली ओपनिंग है तो ठीक है, करली ओपनिंग वाले को पॉप कर दो।
ठीक है, करली ओपनिंग वाले को हमने कर दिया पॉप। उसके बाद आप अगले एलिमेंट मूव कर जाओगे। अगला एलिमेंट भी आपका क्लोजिंग ब्रैकेट है। क्लोजिंग ब्रैकेट है तो क्लोजिंग ब्रैकेट के लिए आपको क्या चेक करना है कि पीक करो और चेक करो जो टॉप एलिमेंट है वो वाला इसी के कॉरस्पॉन्डिंग वाला ओपनिंग ब्रैकेट है या नहीं है। तो ये वाला है आपका नॉर्मल क्लोजिंग ब्रैकेट और ये वाला है आपका पीक करने पे नॉर्मल ओपनिंग ब्रैकेट, ठीक है। तो दोनों मैच कर रहे हैं इसलिए इसको भी पॉप कर दो। उसके बाद अगले एलिमेंट मूव करेंगे, ये भी ओपनिंग ब्रैकेट है तो इसके लिए भी हम चेक करेंगे, हाँ ये भी मैच कर रहा है तो इसको भी हम टॉप में से हटा देंगे। और फाइनली जब आपकी पूरी की पूरी स्ट्रिंग खत्म हो जाती है तो आपको चेक करना है कि क्या आपका स्टैक भी खत्म हो गया। अगर आपकी स्ट्रिंग खत्म हो गई और आपका स्टैक भी खत्म हो गया तो आप लोग रिटर्न करोगे ट्रू, अदरवाइज आप लोग रिटर्न करोगे फॉल्स, ठीक है। जरा किसी और एग्जाम्पल के लिए चला के देखते हैं, इस वाले के लिए चला के देखते हैं। तो पहले आपका ओपनिंग ब्रैकेट आया तो ओपनिंग ब्रैकेट आया तो इसको हमने स्टैक में डाला, अगेन ओपनिंग ब्रैकेट आया इसको हमने स्टैक में डाला, क्लोजिंग ब्रैकेट आया तो हमने ओपनिंग ब्रैकेट के साथ चेक करा टॉप वाले एलिमेंट के साथ, हाँ ये मैच कर रहे हैं। अगर मैच नहीं करते तो यहीं से ही आप फॉल्स रिटर्न कर दोगे, ठीक है। तो मैच कर गए तो पॉप कर दिया, अगले एलिमेंट मूव कर गए, अगला भी क्लोजिंग ब्रैकेट है, पिक करा, क्या ये वाला भी इसी के कोरस्पॉन्डिंग मैचिंग ब्रैकेट है, हाँ ये मैचिंग ब्रैकेट है तो इसको भी आप पॉप कर दोगे, ठीक है। उसके बाद अगले एलिमेंट मूव कर जाओगे, अगला एलिमेंट क्लोजिंग ब्रैकेट है, क्लोजिंग ब्रैकेट के लिए आप चेक करोगे, यहाँ पर पिक करोगे तो पिक करने में कोई एलिमेंट आपको मिल नहीं रहा, इसका मतलब ये पहला क्लोजिंग ब्रैकेट है, क्लोजिंग ब्रैकेट से पहले कोई ओपनिंग ब्रैकेट था ही नहीं इसका मतलब, तो यहाँ पर भी आप लोग फॉल्स रिटर्न कर दोगे, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पर ये फॉल्स है। इस वाले के चला के देखते हैं, तो आपने पहले ये वाला ब्रैकेट डाला, ठीक है, करली ब्रेस, उसके बाद आपने ये वाला डाला, फिर आपने ये वाला डाला, फिर अगेन आपने ये वाला डाला, उस साथ क्लोजिंग मिल गया आपको तो आपने चेक किया, हाँ मैच कर रहा है, बाहर निकाला। ये वाला क्लोजिंग मिला, इसके लिए आपने ये वाला मैच किया, हाँ बाहर निकाल दिया। इस वाले के लिए आपने मैच किया, हाँ मिल गया, आपने बाहर निकाला। उसके बाद आपने ये वाला पकड़ा और आपको ये वाला मिला, और लेकिन इसके कॉरस्पॉन्डिंग ये वाला ब्रैकेट नहीं है, ठीक है। इसको चाहिए था आपका स्क्वायर ब्रैकेट ओपनिंग, लेकिन इसको मिल रहा है यहाँ पर करली ब्रैकेट, ठीक है। तो ये आपका मैच नहीं कर रहा, इसलिए आप यहाँ भी आप फॉल्स रिटर्न कर दोगे उसी टाइम। तो इस तरीके से ये वाला लॉजिक काम करने वाला। बेसिकली आप, आप लोग स्टैक यूज़ करोगे और स्टैक के अंदर दो फंड होने वाले हैं, बेसिकली बस दो फंड है। पहला क्या होगा, अगर ओपनिंग ब्रैकेट है तो पुश इन स्टैक, अगर क्लोजिंग ब्रैकेट है तो चेक विद टॉप, ठीक है। इस तरीके से आप लोग सारे सारे अपने एरे ट्रैवर्स करोगे और उसके बाद जब आपका पूरा का पूरा एरे ट्रैवर्स हो जाएगा, यहाँ से आपका पूरा का पूरा एरे जब आपका ट्रैवर्स हो जाएगा तो आप चेक करोगे स्टैक इज एम्प्टी. तो यही आपका पूरा का पूरा एल्गोरिथम रहने वाला है, आप लोगों को समझ में आ गया होगा, ठीक है। इसी को मैं जरा कोड कर देता हूँ और आप लोगों को फिर एक बार ड्राई रन करूंगा तो अच्छे से समझ में आ जाएगा ये वाला क्वेश्चन। तो यहाँ पर मैंने वही लॉजिक कोड कर दिया और बहुत ही सिंपल सा कोड है यार, ज़्यादा मुश्किल नहीं है। आप लोगों ने पहले स्टैक बनाया, ठीक है, स्टैक ऑफ कैरेक्टर, और आप एक एक करके स्ट्रिंग के अंदर इटरेट करोगे। ये मैंने स्ट्रिंग ले लिया, यहाँ पर मैंने दो मेथड्स और बनाए हैं, जो है पहला है इज़ ओपनिंग और दूसरा है इज़ मैचिंग. मैंने ये अलग बना दी क्योंकि यहाँ पर जब मैं लिख रहा था तो काफ़ी खिचड़ी मच गई थी, तो मैंने इन दोनों को अलग लिख दिया। तो सबसे पहले हम पहला कैरेक्टर उठाते हैं, ठीक है, कैरेक्टर एट आई। सपोज सपोज करो पहला कैरेक्टर है ये, ठीक है, और आप चेक करो क्या ये कैरेक्टर ओपनिंग है। ओपनिंग चेक करने के लिए आप कुछ नहीं करना, आप रिटर्न कर दोगे बेसिकली। अगर इन तीनों में से कोई भी कैरेक्टर है तो बेसिकली आपका ओपनिंग कैरेक्टर है वो, राइट। तो आप यहाँ पर रिटर्न कर दोगे ट्रू।
तो आपने यहाँ पर रिटर्न कर दिया ट्रू, ठीक है, क्योंकि ये ओपनिंग ब्रैकेट मिला आपको। ओपनिंग ब्रैकेट जब भी मिलता है आप लोगों को, आप लोगों को उसे स्टैक में डाल देना है, ठीक है। तो हम यहाँ पे एक स्टैक बना लेते हैं और इस स्टैक के अंदर जैसे ओपनिंग ब्रैकेट मिला हमने स्टैक के अंदर से डाल दिया। एल्स के अंदर हम गए नहीं, अगले कैरेक्टर पर मूव कर जाते हैं which is this character, right. तो हम यहाँ पे चेक करेंगे ये कैरेक्टर ओपनिंग है, ओपनिंग तो नहीं है, तो इसका मतलब ये क्लोजिंग ब्रैकेट है। तो हम चेक करेंगे क्या हमारा स्टैक एम्प्टी तो नहीं है। अगर स्टैक हमारा एम्प्टी है तो आप याद करो, इसका मतलब ये जो क्लोजिंग ब्रैकेट है इससे पहले कोई ओपनिंग ब्रैकेट था ही नहीं, तो भी आपको फॉल्स रिटर्न कर देना है, ठीक है। लेकिन हमारा स्टैक एम्प्टी नहीं है फिलहाल, तो आप यहाँ पर एल्स में आगे चेक करोगे क्या ये दोनों मैच कर रहे हैं, क्या करंट और जो टॉप, टॉप पे तो ये है, ठीक है, और करंट जो है वो ये है, क्या ये दोनों मैचिंग है, क्या ये एक दूसरे कॉरस्पॉन्डिंग है? अगर हैं तो ठीक है, अगर नहीं है तो यहीं से फॉल्स रिटर्न कर दो। तो उसके लिए मैंने क्या किया, यहाँ पर एक इज मैचिंग वाला फंक्शन बनाया जो कि दो कैरेक्टर लेता है और चेक करता है कि ये दोनों आपस में मैचिंग है। कैसे चेक कर रहा है कि अगर ए ये वाला ओपनिंग है तो बी ये वाला क्लोजिंग होना चाहिए, या फिर अगर ये ए ये वाला ओपनिंग है तो बी ये वाला क्लोजिंग होना चाहिए, या फिर अगर ए ये वाला ओपनिंग है तो बी ये वाला क्लोजिंग होना चाहिए, तब ये ट्रू करेगा, अदरवाइज और कोई कंडीशन होगी तो ये फॉल्स रिटर्न कर देगा। तो ये बेसिकली हमारा इस मैचिंग का मैंने अलग फंक्शन बना लिया है। तो यहाँ पर मैंने अपना कोड अपडेट कर दिया क्योंकि आपको दिख रहा होगा जो पीक करने पर जो एलिमेंट मिल रहा है वो हमारा ओपनिंग है और करंट हमारा क्लोजिंग है, और मैंने यहाँ पर ए जो बनाया कैरेक्टर वो ओपनिंग वाले हैं सारे सारे, इसलिए मैंने यहाँ पर इन दोनों को रिवर्स कर दिया। तो ठीक है, पीक करने पर हमने डाला ये वाला और करंट हमारा है क्लोजिंग ब्रैकेट, तो ए हमारा है ओपनिंग, बी है हमारा क्लोजिंग। हमने चेक किया, हाँ ये दोनों मैच कर रहे हैं, तो इसका मतलब यहाँ से रिटर्न कर दो ट्रू। तो क्योंकि ये रिटर्न कर रहा है ट्रू, तो इसका मतलब यहाँ पे ये तो कंडीशन मैच नहीं करेगी, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे हमने लगा रखा है नॉट. तो आप यहाँ पर एल्स में चले जाओगे और आप कर दोगे पॉप, तो आपने ये वाला एलिमेंट पॉप कर दिया। तो बेसिकली वही लॉजिक है यार कि अगर आपका ओपनिंग ब्रैकेट है तो तो इसको स्टैक में डालो, अगर क्लोजिंग ब्रैकेट है तो पहले चेक कर लो क्या स्टैक हमारा ऑलरेडी एम्प्टी तो नहीं है। अगर एम्प्टी नहीं है तो चेक करो कि ये दोनों मैच कर रहे हैं, अगर दोनों मैच कर रहे हैं तो ठीक है, अगर दोनों मैच नहीं कर रहे तो यहीं से फॉल्स रिटर्न कर दो, अगर दोनों मैच कर रहे हैं तो आप बेसिकली इस एलिमेंट को पॉप कर दो, ठीक है। ओके, तो अब हमारा स्टैक अगेन एम्प्टी हो गया। अब अगले एलिमेंट मूव करते हैं विच इज दिस वन, ये भी ओपनिंग ब्रैकेट है, तो ओपनिंग है तो आप इसको स्टैक में डाल दोगे, तो हमने स्टैक में डाल दिया इसे। उसके बाद अगले एलिमेंट मूव करोगे वो भी ओपनिंग ब्रैकेट है, ठीक है, तो उसको भी हमने स्टैक में डाल दिया। अगला एलिमेंट हमारा closing and closing square bracket है, तो एल्स में जाएंगे, क्या एम्प्टी है स्टैक, एम्प्टी नहीं है, क्या ये दोनों मैच कर रहे हैं, तो ये वाला और ये वाला मैच कर रहा है, हाँ ये वाले मैच कर रहे हैं, तो आप इसको यहाँ से निकल के यहाँ हो गए एल्स में और पॉप कर दोगे, ठीक है। तो मैंने पॉप कर दिया। उसके बाद अगले एलिमेंट मूव करेंगे, अगला एलिमेंट है हमारा क्लोजिंग, ये वाला ब्रैकेट, तो ये क्लोजिंग है तो ओपनिंग नहीं है, ठीक है। उसके बाद आप चेक करो क्या दोनों मैचिंग है, क्या ये और ये एलिमेंट मैच है, हाँ ये एलिमेंट मैच कर रहे हैं, तो इसको पॉप कर दोगे और अगेन हमारा स्टैक एम्प्टी हो जाएगा। और हमने सारे सारे कैरेक्टर भी ट्रैवर्स कर लिए और उसके बाद हम रिटर्न कर रहे हैं एस डॉट इज एम्प्टी. अगर स्टैक एम्प्टी होगा इसके बाद तब तो रिटर्न करेगा ट्रू, अदरवाइज रिटर्न करेगा फॉल्स। तो क्योंकि हमारा एंड में स्टैक एम्प्टी होना चाहिए, तो हमारा एंड में स्टैक एम्प्टी, तो यहाँ से रिटर्न होगा टू ट्रू, तो इस parenthesis matching हमारा यहाँ पर रिटर्न करेगा ट्रू। एक बार जरा कुछ और एग्जाम्पल के लिए देख लेते हैं। सपोज करो हमारा एग्जाम्पल ये होता, तो यहाँ पर तो शुरुआत में एक क्लोजिंग ब्रैकेट हमें मिल गया, तो आप यहाँ पर इस ओपनिंग में जाओगे तो इस ओपनिंग तो नहीं है, क्लोजिंग ब्रैकेट है, क्लोजिंग ब्रैकेट में आप चेक करोगे क्या एम्प्टी है स्टैक, हाँ स्टैक हमारा एम्प्टी है, तो यहीं से ही ये फॉल्स रिटर्न कर देगा, ठीक है। जरा कुछ और एग्जाम्पल ले लेते हैं। सपोज करो ऐसा एग्जाम्पल होता तो क्या होता, तो पहले ओपनिंग ब्रैकेट मिला, हाँ ओपनिंग ब्रैकेट मिला, हमने इसे स्टैक में डाल दिया, उसके बाद हमें क्लोजिंग ब्रैकेट मिला ये वाला। तो क्या स्टैक हमारा एम्प्टी है, स्टैक हमारा एम्प्टी नहीं है, तो चेक करते हैं क्या मैच कर रहे हैं। तो पीक करने पे हमें मिलेगा ये वाला एलिमेंट और करंट एलिमेंट हमारा ये वाला एलिमेंट, क्या ये दोनों मैच करेंगे यहाँ पर, ये दोनों मैच नहीं करेंगे, ठीक है। ये कंडीशन हमारी फॉल्स रिटर्न कर देगी यहाँ पर, और ये सारी की सारी भी फॉल्स रिटर्न करेंगे, तो हमें ओवरऑल यहाँ से फॉल्स मिलेगा। तो क्योंकि ये दोनों के दोनों मैच नहीं कर रहे, दे आर नॉट मैचिंग, तो रिटर्न फॉल्स, ठीक है। तो ये वहाँ से हमें फॉल्स मिल जाएगा, जो कि होना भी चाहिए, ये दोनों के दोनों parenthesis मैच नहीं हो रहे हैं, ठीक है। तो यही था आपका बहुत ही सिंपल सा कोड, आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। और स्टैक की पावर आप लोगों को देखने लग गई होगी धीरे धीरे करके, ठीक है। अभी स्टैक के ऊपर हमें और भी बड़े मजेदार मजेदार क्वेश्चन करने बच रहे हैं यार। इनफिक्स, पोस्ट फिक्स और प्रीफिक्स, ये वाली एक्सप्रेशन भी सॉल्व होती है स्टैक का यूज करके, वो भी हम देख रहे होंगे आने वाली वीडियोस में, ठीक है। तो स्टे ट्यून्ड, और इस वाली वीडियो के नीचे आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे कुछ क्वेश्चंस जो कि आप लोग सॉल्व कर सकते हो प्रैक्टिस के लिए। इसी के साथ मैं मिलूंगा आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो के अंदर। अगर ये वाली वीडियो पसंद आई तो जरूर लाइक कर देना। मैं मिलूंगा आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। चलते हैं यार, बाय बाय।